वक्त एक दीवार पर टंगा था कैलेंडर के सहारे माउंटबेटन के उस कमरे में, जब उसने दरवाजे से bapu को अंदर आते देखा। बस थोड़ी ही देर पहले उसने माउंटबेटन को बेचैनी से चहलकदमी करते देखा था इस कमरे में। लेडी माउंटबेटन को यह कहते सुना था कि बेमानी है पंद्रह अगस्त की तारीख तब तक जब तक gandhi मोहर नहीं लगा देते। वक्त देखता रहा था कमरे में मोहरों का यह सिलसिला माउंटबेटन की बिसात पर। नेहरू, पटेल, जिन्ना, मौलाना सब तो आ चुके थे इस कमरे में मोहर लगाने मोहरे बनकर। आज bapu की बारी थी। bapu की आधी धोती जब कमरे की ठंड का मुकाबला नहीं कर पाई तो लेडी माउंटबेटन शॉल लेती आई। अंग्रेजी मिलों में बना बेहतरीन शॉल, देसी कपास की गर्मी और मुलायमियत लिए हुए बेहतरीन शॉल। वक्त सदियों से देखता रहा था यह सिलसिला। मुफ्त हिंदुस्तानी कपास के बदले हिंदुस्तानियों को शॉल बेचे जाने की ये अदा पुरानी थी। पुराना सिलसिला था जो अब रुकने को था। अंग्रेज जाने को थे, जमीन पर एक लकीर खींचकर bapu के हाँ कहते ही। वक्त इंतजार में था कि bapu कुछ बोलें तो वो निकले अपने सफर पर। कब तक रुका रहेगा आखिर? पर bapu, bapu बोले नहीं। एक लम्हे के लिए देखते रहे उस अंतिम वाइसरॉय के चेहरे को। फिर एक टूटी हुई पेंसिल की नोक से एक लिफाफे के पीछे लिखने लगे। सोमवार है आज, मौन व्रत रखता रहा हूं सालों से। आज तोड़ देता हूं कभी-कभी जब फैसले अहम हुआ करते हैं। तोड़ देता आज भी, पर कोई तो चाहे कि मौन तोड़ा जाए, कोई तो चाहे कि आवाज सुनी जाए। सोमवार है आज, मौन व्रत रखता रहा हूं सालों से आज। पेंसिल रुकी तो bapu एक लम्हे के लिए देखते रहे उस अंतिम वाइसरॉय के चेहरे को और फिर चल दिए। वक्त भी दीवार से उतरा और bapu के पीछे पीछे चल दिया सरहदों की ओर, जहां लकीरें बांटती हुई निकल गई थीं तमाम घरों को दो नामों में, हिंदुस्तान, pakistan.